Hello my family, my YouTube family, कैसे हो आप लोग? I hope स्वस्थ हो और मस्त हो। लेके आ गई हूँ आपके लिए एक ब्रांड न्यू रीडिंग। आपकी दोस्त हूँ मैं tarot पूजा, और आज हम देखने वाले हैं कि आपके पर्सन जिनके बारे में आप इस वक्त सोच रहे हो, मतलब कि आपको उस पर्सन को अपने जहन में लाना है, अपने दिमाग में लाना है, और मैं निकालूंगी कार्ड्स और ये रीडिंग होगी उन पर्सन की current feelings के लिए जिनके बारे में आप इस वक्त सोच रहे हो या जिसके बारे में आप ये रीडिंग चाहते हो। ठीक है, आपके स्पेशल पर्सन की current feelings क्या हैं ये हम आज जानने वाले हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं। ओम सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। माँ गाइड करें कि मैं अपने व्यूअर्स के लिए कार्ड्स ड्रॉ कर सकूं और उनको सही इंसाइटफुल रीडिंग में दे सकूं और हम उनके पार्टनर के करंट इमोशंस पता कर सकें। गाइज, अगर आपने मुझे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना और रीडिंग को क्लेम ज़रूर करना। चलिए देखते हैं कि क्या है आपके पर्सन की current feelings इस time. Okay, nice, all right, okay, सारे कार्ड्स मैं आपके लिए इंटरप्रेट करूँगी। हम्म, फोर ऑफ वॉन्ड्स आ रहा है यहाँ पे आपके लिए। ओके ग्रेट, the star का कार्ड भी आ रहा है, के ट्रांसफॉर्मेशन कार्ड भी आ रहा है। गाइस, ये पर्सन के साथ मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके जो रिलेशनशिप है, आपका जो उनके साथ एक कनेक्शन है ना, वो थोड़ा सा गड़बड़ मुझे इस वक्त लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन इस वक्त कुछ आपसे मुझे दूर लग रहे हैं। देखिए, कार्ड्स की एनर्जीज कुछ ऐसी है कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, आपने खूब बैलेंस बना के चला है इस रिलेशनशिप में, और आपने हमेशा यही कोशिश की है कि ये रिलेशनशिप आपकी वजह से कभी भी ख़राब ना हो। आप अभी भी लगे हुए हो कि ये पर्सन किसी न किसी तरीके से आपसे वापस कांटेक्ट कर लें, आप वापस इनके साथ वापस आ सको। आप पूरी कोशिश अभी भी कर रहे हो। आपने कभी भी इस रिलेशनशिप में चाहे कितने भी अप्स एंड डाउन्स आए हों, आपने कभी भी हिम्मत नहीं हारी है। ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट हुए हैं आपके, आपको ऑपोजिंग ओपिनियंस मिली हैं अपने पार्टनर की तरफ से, खूब ड्रामा, खूब अवहेलना, कभी-कभी इंसल्ट्स भी आपने इस रिलेशनशिप में अपने पार्टनर से बर्दाश्त की हैं, लेकिन आपने कभी भी ये नहीं सोचा कि आपको इस रिश्ते को ख़त्म करना है, क्योंकि आपका प्यार इतना गहरा है अपने पर्सन के लिए कि आपने कभी भी इस रिलेशनशिप को ख़त्म करने के बारे में नहीं सोचा। और देखिए व्यूअर्स, जब हम किसी को इतना प्यार करते हैं ना तो ये बहुत ही नॉर्मल है कि हम अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं उस रिश्ते को बैलेंस करने के लिए, उस रिश्ते को बना के रखने के लिए, और वही आपने किया है। ठीक है, ऐसी बात नहीं है कि आपके रिलेशनशिप में सब कुछ ख़राब रहा, आपके रिलेशनशिप में सेलिब्रेशंस के टाइम भी आए, ग्रैटिट्यूड भी आपने कई बार फील किया है इस रिश्ते में for the kind of partner you got, और आपको हमेशा लगा कि एक तरह से एंजल्स की ब्लेसिंग है आपका पार्टनर आपके लिए। तो ऐसा नहीं है कि हमेशा ख़राबी मोमेंट्स रहे हैं, उतार चढ़ाव जैसा रिश्ता आपका उनके साथ रहा है। ठीक है, इस वक्त आपके पर्सन जो फील कर रहे हैं वो एक बैलेंस की कमी को वो फील कर रहे हैं। इस वक्त उन्हें ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं चूक हुई है उनसे इस रिलेशनशिप को ठीक तरीके से आ, आगे लेके जाने में, आगे बढ़ाने में। ठीक है, और वो इस रिलेशनशिप के बारे में क्या कर सकते हैं, going back to what the person has done wrong, वो इस बारे में इस वक्त सोच रहे हैं। ठीक है, आप हमेशा से ही बहुत ही लॉयल, डेडिकेटेड और प्रोटेक्टिव इंसान रहे हो अपने पार्टनर के लिए। ठीक है, लेकिन आपके पार्टनर रहे हैं हमेशा एप्रीहेंसिव। उन्होंने बहुत ही केयरफुली प्लान किया है इस रिश्ते को, और जब चीज़ें सिचुएशन के हिसाब से या उनके हिसाब से नहीं गईं तो वो बहुत ज़्यादा अपसेट हुए और आपको उन्होंने क्वेश्चन किया और धीरे-धीरे रिश्ता वीक होता चला गया और आप कॉन्फ्लिक्ट्स में आ गए। इस रिश्ते को लेके आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा एम्बिशियस थे। ठीक है, और वो इतने ज़्यादा पॉजेसिव और इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए कि प्रैक्टिकलिटी को वो रिलेशनशिप की भूल गए। ठीक है, आपके पर्सन की current feelings हैं, अगर आप नो कॉन्टैक्ट में हैं, कि वो किसी तरह के ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरना चाहते हैं। ठीक है, वो ये चाहते हैं कि शायद उन्हें कुछ एक्सपीरियंस हुआ है, शायद उन्होंने आपकी जो भावनाएं हैं जिनकी उन्होंने कदर नहीं की है, उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि उन्हें अपने अंदर अब चेंज लाना पड़ेगा अगर वो आपको वापस पाना चाहते हैं तो। कुछ अनएक्सपेक्टेड रेवलेशंस अपने आप से उन्होंने की हैं और जो उनके एक बिलीफ सिस्टम था जिसमें उन्होंने आपको भी बांधा हुआ था, अपने आप को भी बांधा हुआ था, और जिसके अकॉर्डिंग वो आपको हमेशा से जज करते रहे हैं या इस रिश्ते को जज करते रहे हैं, अब वो उस बिलीफ सिस्टम को छोड़ना और तोड़ना चाहते हैं, क्योंकि अब वो आपके साथ एक हेल्दी रिश्ता चाहते हैं और कुछ ऐसा ही वो इस वक्त आपके बारे में सोच रहे हैं।
आपके पर्सन इस टाइम कुछ लॉन्ग टर्म प्लान कर रहे हैं viewers, something long term your partner is planning, ठीक है। अबंडेंस, और आपके लिए जो आप इतने दिन से रिश्ते में जान डालना चाह रहे हो, इतने दिन से कोशिश कर रहे हो, उसे कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स, आपके पार्टनर, सॉरी, आपके पार्टनर उसको कहीं ना कहीं एक्नॉलेज कर रहे हैं, ठीक है। आपको पेशेंट रहना होगा इस टाइम। ये कार्ड आपको गाइड कर रहा है टू बी पेशेंट। अगर आपके बहुत टाइम से नो कांटेक्ट में हो या ब्लॉक्ड हो तो आपको हिम्मत नहीं हारनी है, क्योंकि डेफिनेटली आपके पर्सन कुछ ना कुछ प्लान लॉन्ग टर्म के लिए करके आपकी तरफ आ रहे हैं। ये पर्सन ने सोच लिया है कि आपके पास इन्हें लौटना ही लौटना है और अब उसी की तैयारी आपके पर्सन कर रहे हैं। एक बैलेंस बनाने की कोशिश करेंगे ये, आपकी तरफ और लॉयल और डेडिकेटेड रहने की कोशिश करेंगे ये, और अपनी गलतियों से सीखने के बारे में भी इस वक्त आपके पर्सन सोच रहे हैं, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं कि क्या एनर्जीज़ हैं आप लोगों की, क्या चल रहा है उस तरफ, क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन, और थोड़ा जान लेते हैं। लवर्स कार्ड आ रहा है, देखिए। डीप डीप इंटीमेट फीलिंग इस वक्त आपके पर्सन के मन में आपके लिए है, very very deep, very very deep. अब आपके पर्सन चॉइस करेंगे, चॉइस मेक करेंगे अपने हार्ट से। अब तक उन्होंने दिमाग से सोचा, अब तक उन्होंने आपको, आपकी feelings की उतनी कदर नहीं की, अब तक आपके पर्सन ने आपको अवहेलना की, आपकी, आपके प्यार की कदर नहीं की, लेकिन अब वो चाह रहे हैं कि बहुत ही इंटीमेटली वो उस रिश्ते के बारे में सोचें। अब वो चॉइसेस करेंगे अपने हार्ट से, ठीक है, रिकवर करेंगे अपने रिश्ते को पुराने चोटों से, पुरानी जो तकलीफ़ रिश्ते को उन्होंने पहुंचाई है उससे आपके पर्सन रिश्ते को रिकवर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। आपने जितनी मेहनत आज तक की है वो मेहनत आपकी अब रंग लाएगी। देखो ये कार्ड है enjoying the fruits of your labours. आप जो मेहनत कर रहे हैं, जो हार्डवर्क कर रहे हैं अपने पर्सन को परस्यू करने का, जो अब तक आपको ये लगता रहा है कि इसका तो कोई फ़ायदा ही नहीं है, अब आप देखेंगे उसका क्या फ़ायदा होने वाला है, क्या इम्पैक्ट होगा उसका आपके पर्सन पे। पिघलेंगे आपके पर्सन ज़रूर, ठीक है। इस वक्त बिल्कुल भी पीस ऑफ माइंड आपके पर्सन में नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं कि आपके बिना उनका कहीं ठिकाना नहीं है। पीस ऑफ माइंड नहीं है, हर किसी से वो भाग रहे हैं, हर किसी को फेस करने से वो भाग रहे हैं, आपको खुद वो फेस करने से भाग रहे हैं, इसीलिए आपके सामने खुलकर नहीं आ रहे हैं। देखिए इस कार्ड की एनर्जी कैसी है, ये देखिए।
भाग रहे हैं आपके पर्सन सच्चाई से, भाग रहे हैं आपके पर्सन कॉन्फ्रंटेशन से, भाग रहे हैं आपसे, क्योंकि हिम्मत नहीं है उनके अंदर आपके सामने आने की जिस तरह का बिहेवियर उन्होंने आपके साथ किया है। तो पीस ऑफ माइंड तो उनका जा ही चुका है, पर्सनल फ्रीडम उनका जा चुका है इस सोच की वजह से, ठीक है। और एक तरह का आपको एक तरह का लॉस वो मान रहे हैं, आप जो उनसे दूर हो गए हैं ना, अब उन्हें समझ में आ रहा है कि ये कितना बड़ा लॉस था, ठीक है। बहुत ही एम्बैरेसिंग उनके लिए है आपके सामने दोबारा आना और आपको दोबारा फेस करना, इसीलिए इतना टाइम लग रहा है फोक्स, इसीलिए व्यूअर्स इतना टाइम लग रहा है। आप पूछते रहते हो ना इतना टाइम क्यों लग रहा है मैम, इसलिए इतना टाइम लग रहा है आपके पर्सन को वापस आपकी तरफ लौट कर आने में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट कार्ड क्या है और क्या रिवील करने वाला है। ये देखिए, एंड ऑफ चैलेंजिंग टाइम्स आ रहा है आप लोगों के लिए। अब बस, अब धीरे धीरे आपकी सारी समस्याएं दूर होने वाली हैं। इससे ज़्यादा आपको डेस्टिनी सफ़र नहीं कराएगी। This is the end of challenging times for you, ठीक है। थिंग्स बेटर दिखेंगी, आपको रिलीफ मिलेगा और आप एक पीसफुल प्लेस में अपने आप को अपने पार्टनर के साथ पाओगे। डिप्रेशन और एक तरह का जो आप इतने दिन से जो एक बहुत ही लो वाइब्रेशंस ऑफ एनर्जीज आप फील कर रहे हो, वो भी आपकी दूर हो जाएंगी धीरे धीरे, ठीक है। आप अपने पार्टनर के साथ ट्रैवलिंग पे भी जा सकते हो, किसी तरह का रिलोकेशन आपकी लाइफ में आ सकता है, अपने मे बी अपने पार्टनर पर्सन के करीब जाने के लिए, उनके पास रहने के लिए आप किसी तरह का चेंज करने वाले हो या आपके पर्सन इस चेंज को करेंगे, लेकिन डेफिनेटली कुछ ना कुछ ऐसा होने वाला है जो आपको आपकी इस दूरी से अपने पर्सन की आपको रिलीफ दिलाएगा। और आपके पर्सन भी अब यही प्लान कर रहे हैं, उनकी भी करंट एनर्जीज यही हैं कि वो जल्दी से जल्दी आपके पास आना चाहते हैं। देखिए कितने प्यारे गाइडेंस इन कार्ड से है, कितने प्यारे मैसेजेस इस कार्ड इन कार्ड से हमें मिल रहे हैं। चलिए ये थी आज की रीडिंग। सब्सक्राइब नहीं करते हैं मुझे कि नहीं किया है तो कर लीजिए और रीडिंग को क्लेम ज़रूर कीजिएगा रीयूनियन के लिए। अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए हर हर महादेव।